दोस्तों आज हम कवर करेंगे इंगलेंड बर्सन निजू लेंड का बीच जो ODI मकावला फर्स्ट खिला जाएगा उनके वारे में और यह ODI मकावला जो खिला जाएगा यह कहां खिला जाएगा पीच रिपोर्ट के आराने वाला है सारा बात इस वीडियो के माद्यम से हुआँगा आज पूरे चार ढमकार्ड के ख्तिलारी के रूम में सामिल है उसे आप किस तरह यूज करना है यह भी बताऊँगा गरेंड अलनीम typically से रखना किया आजुर्ष बटलर को कप्टन देना सही होगा क्या आज बैस्ट्ंगिन जे रुट का कप्टन देना सही होगा इसे मैं उपने चारा वात बताहूंगा क्या आज का मैच में सम करन केटन सी और वस केटन सी योग रहेगा क्या पीज रिपोर्ट कैसा रहेगा ये हर किसी जानता है न जानता है इसी के बारे में बतता करूंगा और आज जो मैच होगा और रिसन्ड के मैच के किशका खराब है और वो head to head मुकावला काफी संदार खेलता है काफी अच्छे खासा परदासन करता है इसलिए मैं आपको ध्यान पुरबक इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ जायागा उससे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ पीच रिपोर्ट जो है पीच बैटिंग पीच है यहाँ पर सारथ 300 से सारथ 300 के बीच बना है यहीं 200 से उपर अभी तक ज़्यादा स्कोर देखने को मिला है मिनिमार्म यहाँ पर 14 विकेट गिर सकता है दोनों टीम के गेंस दोनों टीम के अगें 14 विकेटर लगवक तीन बार गी रहे हैं 14-15 इससे ज़्यादा नहीं गी रहे हैं जो फर्स्ट एनिंग में कावी बैटिंग करता है वह कावी अच्छे स्कोर कर देता है कभी जो सकेंड एनिंग में बैटिंग करता है वह भी कावी अच्छे स्कोर कर देता है और इस दोनों टीम के तुलना में देखा जाए दोनों टीम कावी इस्ट्रोंग है उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर गोड पेसर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है यहाँ पर देखिए अवरेज स्कोर 280 है 280 दिखाया जाया है मैंने का 2500 से 300 से उपर भी इस गरोंड पर बना है और इस गरोंड पर लो भी बना है लो एक स्वा पतीस से उपर ही बना है यहाँ ज़्यादा तर बैस्ट में को सपोर्ट करता है यह खेले जाएगा बन्यू एस पर गरोंड जो कॉल फेंड में है वो पर खेला जाएगा वहाँ खेलने के बाद दोनों टीम का फर्ष्ट मकाबला है ध्यान रखिए दोनों टीम का फर्ष्ट मकाबला है दोनों टीम इस ground पर लगबग 30 मकावले खेले हैं दोनों टीम इस ground पर recent के match देखा जाए तो 30 match हुए हैं 30 में से batting जो first है वो 8 जिते हैं जो batting second है वो vice जिते हैं इस तरह से ध्यान रखते हुए जो batting second करेगा उन्हें ज़्यादा advice मिलता है उसे जितने का chance ज़्यादा रहता है और अपने टीम में term card player के room में किसे सामिल करोगा और किसे नहीं head to head मकावला दोनों आपस में कुल कितने खेले हैं आपस में कुल दोनों मिला कर लगबग 80 मकावले खेले हैं पचाशी मकावले में से जो है इंगलेंड 43 जीते हैं और निजू लेंड 42 करीबन जीते हैं इन्हीं दोनों का head to head मकावला कापी संदार है काफी अच्छे कासा है लेकिन जीतने का chance किसे ज्यादा है किसे कम है अभी फिलाल के लिए जीतने का chance जो है इंगलेंड का ज्यादा है और निजू लेंड का थोड़ा कम है इसलिए ज्यादा कम नहीं है और ज्यादा ज्यादा कम नहीं है ज्यादा ज्यादा जितने का chance भी काफी अच्छे खासा है इस कंडिशन में आज का टीम जो होगा और कैसा रहेगा और किस कंडिशन में किसे रखना और किसे नहीं रखना है यह भी बताऊंगा यहां पर देखिए मैं आपको सबसे पहले मैं विकेट कीपर सेलेक्शन से बता देता हूँ चार विकेट कीपर है मैंने चारो का रिकार्ड एश्टेड हेट टू हेड बताऊंगा ताकि आपको टीम बनाने में कोई परिशान ही नहीं होगा बस मेरे दोस्तों इस वीडियो को ध्यान पुरवक आप दीख लेते हो तो आप अच्छे खासे प्रोपिट कर जाते हो यहां प उमीद लगा सकते हैं लेकिन एक बात ध्यान में रखना जब विकेट गिरेगा तब इने मौका मिलेगा और बहुत भाई लोग इसे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी देगा 100% अपने टीम में रखेगा और कुछ भाई लोग इंगनोर करके जाएगा क्योंकि काफी नीच जी उत्रेगा इस जोश बटलर ठीक ठाक है आप इसे ट्राइक कर सकते हैं ट्राइक करने में कोई बुराई नहीं है मौका मिले तो इस टीम का अगेंस ठीक ठाक परदर्शन कर लेता है अब देखिए बैने एश्टोक क्या वाई बैने एश्टोक के बात करें तो हैड टू ह एड रिकॉर्ड कापी संदार है इस टीम का अगेंस तीन मुकाबले खेले हैं तीन मुकाबले में तीन सतक लगाए हैं बैने एश्टोक आज के मैच में केप्टन और वाईस केप्टन जरूर देना क्योंकि बहुत भाई लोग इसे इन्नोर करके जाएगा इनका रिसन के शाफिक रहने वाला है हो सकता है बैक्टिंग पीच है अच्छे एसकोर करने का उमीद लगा सकते हैं जॉइनिंग बेस्ट काफी संदार है आप देखिए यहां पर आ जाता है टी साउट टी साउट जो है इसे लाइनम में नाम तो नहीं है लेकिन रेसन के मैच में तो ठीक जर्ति razor कर सकते हैं अब आते हैं जो है ऑफिस्टी टीकटाग प्रदर्षण करने का उमीद लगा सकते हैं थिक टाक पॉर्दर्षण करने का उमीद लगा सकते हैंि और इसे मैं अभी जोईनी बेस्ट को लिया हूँ जोस बटलर को लिया हूँ थोड़ा नीचे उत्रेगा लेकिन फिर भी मैं इसे दोनों को टराइक करूंगा क्योंकि अगर बिकेट ज़्यादा गिरता है तो जोस बटलर कभी भी आकर अच्छे खासे परदर्शन कर देते हैं मैंने जोईनी बेस्ट और जोस बटलर और डेनवे कोके कपने टीम में पिक किया हूँ आप बात कर लेते हैं बैस्ट में सेक्षन में जो कि बैस्ट में कबली करने का लिए हैं दो में एक में फ्लोक्त हुए हैं दूसरे में सतक लगाए हैं इस त trabalhar करने का लगा सकते हैं हमेशा नहीं लगा सकते हैं पार्ट टेम बॉलिंग करने के उमीद लगा सकते हैं देखिए जिसन रोई ओफनेर वैस्टिंग करेगा और सेलेक्शन परस्टेंट कम है और एक-दो में फ्लॉप्स होने के करने से लोग इनोर करके जायेगा और यह डर्म काट के परदसन करने का इनका उमीद अब लगा सकते हैं यह डावलू वैंड जो खेलेगा यह निजू लेंड का इसे तो मैं जरूर टराइक करूंगा डर्म काट के पिलियर के रूम में सामिल करूंगा और यह अपनर जो है यह वैंड के ठीक ठाक परदसन कर लेता है मैं इसे तो यह अफनर वैस्टरिंग करने का उमीद इनसे लगा सकते हैं अच्छे खासे रिकारड है अब हिहां पर डेवी मलन को बात करें डेवी मलन थोड़ा नीचे आएगा और ठीक ठाक परदसन कर लेता है और वैस्टरमेंड के दिरिश्टरी से काफी अच्छे खासा है और इ करने का उमीद लगा सकते हैं लेकिन मैं अभी इन समय से और के पिलियर में किसे रखूंगा किसे न यह भी बताऊँगा क्योंकि जब देखा हूं इंगलेंड का विकेट बहुत कम गिरता है इसलिए मैं इंकलेंड का पिलियर वापनार ही लिया हूं और सकता हूं इन दोनों कर रहा सकता है Kभी भी है सकोर हो सकता है कभी कुछ हो सकता है कभी लोài सब्सकान जो है सेलेक्षन पर्सेंट है है लेकिन इन्हें अच्छे का से फर दर्शन करने का उमीद लगा सकते हैं और उससे मैं आपको बता देता हूं इन दोनों में से मोईनाली ठीक टाक पर दर्शन करने के आज में अच्छे खासाफ फीक रहने वाला है इन्हें मौईणा ली को क्योंकि एक मकाबले तीन विकेट निकाले हैं दो चार मकाबले में से चार विकेट निकाल c Tax आप बात कर लेते से बॉलर सेक्षन में काफी संदार बॉलर है जो सुट रहा है और ODI है ODI में बॉलर को अपनी टीम में तो पीक करना ही पड़ेगा अब यहाँ पर किसे रखूं किसे नहीं क्योंकि दोनों टीम का रिकॉर्ड काफी अच्छे हैं और काफी संदार है यहाँ पर देखिए आदित रासिल जो रिसंड के पॉम काफी अच्छे हैं ठीक टाक परदरसन करने का उमीद लगा सकते हैं क्योंकि आज मुझे लगता है इंगलेंड जीतने का चौंस ज्यादा है आप चाहें तो इंगलेंड का फेवर में टीम बना सकते हैं नहीं बनाना चाहते हैं तो आप अदित रासिल को डर्मकार्ट के प्लियर के रूम में मैं जामिल किया हूँ चकर किया है मुवड को किया हूँ आपके लिए ट्रेंट बॉल ठीक टाक है टीस और ठीक टाक परदरसन कर लेता है यह में तो टिक्टाक है डर्मकार्ट के एल्डूम में आए रिसेंट टॉपिया टिक्टाक पर दसन करने का उमीद आपको लगा सकते हैं यहां पर वलंडा सेक्ट्टन में किसे लोगों यहां पर समकरन डिमेस्टर को यह मेथल अश्टार को अपने ट्रीम में पिक कर सकता हूं मैंने यहां पर तीन बॉलर लिया हूं जो कि तीन बॉलर रहें इंगलेंड का है तीन बॉलर इंगलेंड का है अब मेत्हवाड को से लेक्सन परसंट का मैं डर्मकारण के पिलियर के रूम में सामील होगा इससे रख सकते हैं यह तो अब चाहे मैं अपने ट्रीम में अधित राषिल को पिक करने के बाद कर सकता है और इंगलेंड का मैंने ज्यादा वेस्ट में लिया हूं मैंने 7-4 combination बनाया हूँ 7-4 combination बनाने के बाद देखे नेश्ट करता हूँ नेश्ट करने के बाद देखे आप captaincy और voice captaincy मैं आज के match में captaincy दोंगा joining best को क्योंकि batting पीछ है ठीक टाक करने का उमीद इनसे लगा सकते हैं अच्छे खासे परदर्षन यह कर सकता है और अच्छे खासे उमीद इनसे लगा सकते हैं captain के room में मैंने joining best को दिया हूँ और voice captain के room में आप किसे दूं voice captain के room में यह route को ठीक टाक है या देनो एको ठीक है captain और voice captain इन्हें दिया captain joining best voice captain के room मैं जे रूट को दिया हूँ क्योंकि इन्हें लगता है कि आज अच्छे कासा परदर्षन कर सकते हैं दो मैच के लिए हैं दो मैच में अच्छे कासा उम्मीद इन से लगा सकते हैं अगर आप उसे नहीं देना चाहते हैं पार्ट टेम बॉलिंग करता है आप वाइस केप्टन टडाए कर सकते हैं क्यों कर सकते हैं यह पार्ट टेम बॉलिंग करेगा और आच्छे कासा पीक रहने बाला है मैंने केप्टन दिया हूँ जोईनिन इमबेस्ट को और वाइस केप्टन जेशन रॉय को दिया हूँ सेव टीम करता हूँ सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का पर विव किस तरह से रहेगा मेरा टीम का पर विव इस तरह से रहेगा देखिए मेरा टीम का पर विव इस तरह से रहेगा इस तरह से मेरा टीम का पर विव रहेगा हाई योप ये वीडियो आपको पसंद आए चैनल को लाइक और सस्क्राइब करना फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो जाहिन दोस्तों